वो पाइप है, उसके अंदर सब्ज़ियाँ उगाए जाते हैं।
हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों धाकड़ hydroponic के इस यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर आपका स्वागत है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग आपको राजस्थान लेके चलेंगे। राजस्थान के बाड़मेर ज़िले में खेतेश्वर गुरुकुल करके एक लोकेशन है, वहाँ पे हमारे मित्र ने ही ये hydroponic सेटअप बनाया था। पर वहाँ गुरुकुल के अंदर जो गुरुजी हैं उनको ऐसा लगा कि इसमें कुछ अपडेट करना चाहिए, इसको थोड़ा व्यवस्थित करना चाहिए, तो इस इस सिलसिले में उन्होंने हमको बुलाया है। तो आज इस वीडियो में मैं वहाँ पे किस तरह से सेटअप बना हुआ था, क्या लोकेशन है, इसके ऊपर बात करेंगे।
जय गुरु महाराज की। खेतेश्वर वेद विज्ञान गुरुकुल, मवड़ी सिवाना, जिला बाड़मेर। ये यहाँ पे एक कुटिया है, इसमें देखिए कि आप जब भी नहीं है मतलब यहाँ पे पढ़ाई होती है। और वो वहाँ पे देख रहे होंगे वो पाइप है, उसके अंदर सब्ज़ियाँ उगाए जाते हैं। ग्रीन हाउस है, अभी उसको थोड़ा बड़ा कर ले, इसके लिए वो पर्दे वगैरह हटाए हैं। इसके लिए इसके ऊपर पाइप होते हैं, इसके अंदर पानी डालना होता है। पानी डालते हैं धीरे धीरे बीज जो होते हैं बड़े होते हैं, नहीं बाहर आ जाते हैं। फिर उनको निकाल कर एक एक जो सब्ज़ी होती है वो निकाल कर ये भोजनशाला में देते हैं।
ये हैं खेतेश्वर गुरुकुल में पढ़ने वाले वहाँ के शिष्य हैं और उन्होंने बड़े इजी वे में बताया कि यहाँ पे hydroponic में या पाइप में जो खेती होगी उस खेती में जो सब्जियाँ पैदा होगी उसको गुरुकुल में ही उपयोग किया जाएगा। तो दोस्तों सही बात है, ऐसा कॉन्सेप्ट होना चाहिए कि हम लोग हमारी सब्जियाँ खुद ग्रो करें और उसका खुद उपयोग करें। और आज जैसा कि बाहर मार्केट में पेस्टिसाइड वाली सब्जियाँ जो बिक रही है उससे कहीं ना कहीं निजात पाने के लिए hydroponic एक वरदान साबित हो सकता है। और ये कॉन्सेप्ट गुरुकुल में यहाँ के जो गुरुजी हैं उन्होंने इसको लगभग डेढ़ साल पहले चालू किया था और काफ़ी अच्छी सोच है गुरुजी की कि उनके जो बच्चे हैं लगभग इस गुरुकुल में 300 से 400 बच्चे हैं और बहुत अच्छा वातावरण है। हमने पहली बार गुरुकुल देखा जहाँ पे संस्कृत शिक्षा सिखाई जाती है। यहाँ के जो आचार्य जी हैं वो वाराणसी के हैं और बहुत अच्छा मतलब डिसिप्लिन है। बच्चों को सुबह पाँच बजे उठना पड़ता है और प्रार्थना होती है और टाइम टाइम पे सारा शेड्यूल फिक्स होता है। तो ऐसे स्थिति में बच्चों को सब्जियां तो चाहिए, खाना तो चाहिए, तो क्यों ना ऐसा माहौल बनाया जाए जहां हम लोग हमारी सब्जियां खुद ग्रो करें, चाहे गुरुकुल हो या चाहे हॉस्टल हो। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे नर्सरियाँ भी डाली कई तरह की लीफी वेजिटेबल के लिए, जैसे कि धनिया है, पालक है, फूल गोभी है, जिसमें लाल फूल गोभी, पीली फूल गोभी, पत्ता गोभी। साथ में हम लोगों ने यहाँ हमारी धाकड़ हाईटेक नर्सरी से हम लोग टमाटर के एक हज़ार प्लांट लेके गए थे, तो वो भी हम लोगों ने यहाँ पे नेट पॉट के अंदर लगाए हैं। और यहाँ पे कोकोपीट को भी बढ़िया सा हमने वॉश किया है, क्योंकि काफ़ी टाइम से कोकोपीट वॉश नहीं हुआ था तो हम लोगों ने उसको हाइड्रोजन परऑक्साइड से ट्रीटमेंट भी किया, वॉश किया और वापस उसी कोकोपीट को नेट पॉट में यूज़ किया है। और इसके साथ साथ टमाटर के अलावा हम लोग यहाँ पे शिमला मिर्ची, खीरा और अदर मिर्ची भी हम लोग यहाँ पे प्लांटेशन यहाँ पे करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से ये hydroponic सेटअप वर्क कर रहा है और यहाँ पे जो पहले ग्रीन नेट लगा हुआ था वो हम लोगों ने हटा के यहाँ पे सिल्वर नेट लगा रहे हैं, क्योंकि सिल्वर नेट के अंदर प्रॉपर लाइट आएगी जिससे हमारे पत्तीदार सब्जियाँ और साथ में फल वाली सब्जियाँ भी इजी वे में ग्रो होगी। तो इस तरह से दोस्तों ये hydroponic सेटअप गुरुकुल में स्थापित हो रहा है और यहाँ के बच्चों के लिए ये जो गुरु जी की जो सोच है उसके हिसाब से ये आगे इसमें जो भी अपडेट आएगा, जैसा भी ये रहेगा, मैं आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल के इसमें आपको अपडेट करूँगा। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ और यदि आपको भी hydroponic से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं और hydroponic की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग चाहिए तो आप हमारे धाकड़ हाइड्रोपोनिक फार्म पे आके इसकी ट्रेनिंग को अटेंड कर सकते हैं। धन्यवाद।